दोस्तों, इस वीडियो में हम फ्लिपकार्ट instant personal loan के बारे में डिस्कशन करेंगे। एक बार मैं आपको स्क्रीन पे पूरा का पूरा प्रोसेस भी दिखाता हूं कि कैसे आपको अप्लाई करना है, यानी कैसे आपको फ्लिपकार्ट ऐप पे जाके कैसे इस इंस्टेंट लोन के लिए आपको अप्लाई करना है, कहां क्लिक करना है, ये सारी की सारी डिटेल्स एक एक करके मैं आपको दिखाऊंगा। लेकिन ये सारा का सारा प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा वीडियो के अंत में। देखो, प्रोसेस देखना सिर्फ दो मिनट का काम है, लेकिन प्रोसेस से पहले जो सबसे जरूरी चीज है कि क्या हमें फ्लिपकार्ट का instant personal loan लेना चाहिए या फिर इसकी बजाय किसी दूसरी जगह से मेरे को instant personal loan लेना चाहिए। देखो, फ्लिपकार्ट की अगर मैं बात करूं तो मैंने एक एक स्क्रीनशॉट यहां पे लगाया। पहले देखो, इसकी पूरी की पूरी जांच पड़ताल करना भी जरूरी है ना। देखो, मैं personal loan कहीं से ले रहा हूं एक तरह से, तो मेरे को ये तो देखना पड़ेगा कि कितनी मेरे से प्रोसेसिंग फीस ले रहा है, कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट मेरे से ले रहा है। ऐसा थोड़ी कि personal loan ले लिया और बाद में मैं उसके चक्कर में फंस जाऊं। देखो, सबसे पहले एक एक स्क्रीनशॉट लगाया, सारी की सारी चीजें मैं आपको एक एक करके दिखाऊंगा। देखो, यहां पे सबसे पहले जैसे ही आप फ्लिपकार्ट की ऐप खोलोगे कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा। यहां नीचे ना अकाउंट वाला ऑप्शन आता है, इस अकाउंट वाले ऑप्शन पे जब आप क्लिक करोगे तो कुछ ऐसा दिखेगा और यहां पे आपको दिखेगा कि personal loan. ये बोलते हैं कि पांच लाख रुपए तक का आप ज्यादा से ज्यादा फ्लिपकार्ट से instant personal loan ले सकते हो। और ये कुछ नहीं है, देखो एक तरह से फ्लिपकार्ट क्या है, फ्लिपकार्ट ने एक्सिस बैंक के साथ टाई अप किया हुआ है, ठीक है। अब फ्लिपकार्ट के लाखों, चलो ये चीज मैं आपको बाद में बताऊंगा। यहां personal loan पे जब आप क्लिक करोगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा। यहां ये लिखते हैं कि आप ज्यादा से ज्यादा देखो बारह महीने से लेकर साठ महीने तक के लिए personal loan ले सकते हो, यानी एक तरह से पांच सालों के लिए ज्यादा से ज्यादा personal loan ले सकते हो फ्लिपकार्ट से। और यहां पे देखो एक बड़ी बड़ी चीज लिखी हुई है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है वो साढ़े बारह परसेंट, देखो साढ़े बारह परसेंट personal loan के रेट ऑफ इंटरेस्ट है। ये मैं नहीं बोल रहा, आप अपनी फ्लिपकार्ट की ऐप खोलोगे तो वहां बढ़िया से लिखा हुआ है कि साढ़े बारह परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट है। मैं कहता हूं कि अगर साढ़े बारह परसेंट पे personal loan किसी को मिल जाता है तो कोई बुरा रेट ऑफ इंटरेस्ट नहीं है, क्योंकि अमूमन बैंकों की भी बात करें तो बैंक भी ये लगा लो साढ़े दस परसेंट से शुरू होते हैं और पच्चीस परसेंट तक भी चले जाते हैं। तो साढ़े बारह परसेंट पे personal loan मिल जाए अगर दे, देखो लिखने में लिखने में तो आप बहुत सारे लोग प्रभावित हो जाएंगे, बहुत सारे वीडियोस बनाने वाले भी बता देंगे जी साढ़े बारह परसेंट पे मिल जाता है, लेकिन हम यहाँ पे एविडेंस के ऊपर बात करेंगे। दो जगह से, यानी दो लोगों का मैंने personal loan के लिए अप्लाई किया फ्लिपकार्ट से, उनको कितना कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट मिला आगे मैं आपको स्क्रीनशॉट पे बताऊंगा। और सबसे पहले चलो आगे बढ़े, उससे पहले एक चीज देख लेते हैं, ये है क्या, फ्लिपकार्ट क्या है। फ्लिपकार्ट खुद कोई personal loan थोड़ी दे रहा है, फ्लिपकार्ट ने टाई अप कर रखा है एक्सिस बैंक के साथ। अब देखो फ्लिपकार्ट पे पता नहीं कितने सारे ऐसे एक तरह से ऐप है, करोड़ों इंडियंस हैं जिसके जो फ्लिपकार्ट से सामान खरीदते हैं। अब उस फ्लिपकार्ट को तो पता है कि कौन सा बंदा कितना सामान खरीदता है, तो उससे वो जज कर लेगा। और एक तरह से फ्लिपकार्ट क्या काम कर रहा है, एक तरह से मिडल मैन का काम कर रहा है। यहाँ फ्लिपकार्ट है, ये कस्टमर है, और कस्टमर फ्लिपकार्ट के जरिए एक्सिस बैंक के पास जा रहा है। जब लोन देना ही एक्सिस बैंक ने है, आप एक मोटी बात समझो, जब लोन देना ही एक्सिस बैंक में है तो मैं फ्लिपकार्ट को बिचौलिया क्यों बनाऊं, मैं डायरेक्ट ही नहीं एक्सिस बैंक से personal loan ले लूंगा। एक खुद समझदारी की बात है, कोई फ्लिपकार्ट अपनी जेब से तो पैसा दे नहीं रहा, कल को कोई डिफॉल्ट करेगा तब भी साफ साफ लिखा हुआ है कि एक्सिस बैंक ही उससे रिकवर करेगा। तो एक तरह से एफिलिएट मार्केटिंग कर रहा है, मतलब आप समझ रहे हो बात को कि जैसे किसी ने लिंक प्रोवाइड कर दिया, वो लिंक से आप बैंक में गए और बैंक से personal loan ले लिया, तो बीच वाले बंदे का क्या काम रहा, एफिलिएट मार्केटिंग करी उसने एक तरह से। चलो एक बार आगे भी चलते हैं। अब यहाँ पे मैंने स्क्रीनशॉट लगाए, जो पहले व्यक्ति ने अप्लाई किया, पीछे हमने मोटी बात क्या देखी कि इन्होंने बड़ा बड़ा लिखा हुआ है साढ़े बारह परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट। मैं कहता हूँ साढ़े बारह पे मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन क्या मिलता है या नहीं मिलता वो हम एक बार देख लेते हैं। तो जब अप्लाई कर रहे थे तो यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ आया कि जैसे मान लो ये दो स्क्रीनशॉट लगाए कि दो लाख के लोन को अगर आप लेते हो तो यहाँ पे उसकी जो ईएमआई बनेगी ये बनेगी सेवन थ्री थ्री वन। जब इसको मैंने कैलकुलेटर में डाला कि दो लाख का लोन है और ईएमआई सेवन थ्री थ्री वन बन रही है तो रेट ऑफ इंटरेस्ट निकल के आया उन्नीस परसेंट। अब देखो ये अब आपके सामने ही है, लिख कितने रहे हैं साढ़े बारह परसेंट। चलो एक केस और भी लेके देख लेते हैं, वैसे इसी का ही केस एक और दिखा देता हूँ। यहाँ पे जब अमाउंट को मैंने घटाया पचास हज़ार किया तो भी यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ आया कि वही उन्नीस परसेंट का। देखो यहाँ साफ साफ लिखा हुआ है कि उन्नीस परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट है। प्रोसेसिंग फीस यहाँ पे लिखी हुई है, प्रोसेसिंग फीस ग्यारह सौ अस्सी रुपये ले रहा है तो पचास हज़ार के लोन के पीछे, यानी पचास हज़ार के लोन के पीछे प्रोसेसिंग फीस अस्सी सॉरी ग्यारह सौ अस्सी रुपये ले रहा है, तो ये बैठती है टू पॉइंट थ्री सिक्स परसेंट। अब वही बात है, बैंकों में जाओगे तो एक परसेंट पे भी आपको लोन मिल जाता है, अमूमन डेढ़ परसेंट पे भी प्रोसेसिंग फीस, और इतनी नेगोशिएबल होती है बैंकों से अगर आप personal loan लोगे तो। यही यहाँ पे two point three six percent मेरे को देना पड़ रहा है। चलो और आगे चलते हैं। ये दूसरा केस जब मैंने उठाया, यहाँ पे एक लाख के लोन के लिए जब अप्लाई किया फ्लिपकार्ट, अब ये दूसरा व्यक्ति है उसका मैंने स्क्रीनशॉट यहाँ पे लगा रखा है। जब एक लाख के लोन के लिए अप्लाई किया गया तो यहाँ पे ईएमआई निकल के आई थ्री एट वन सेवन, ये छत्तीस महीनों की है, यानी तीन साल की ईएमआई है। पीछे भी ये तीन साल की छत्तीस महीनों की थी, ठीक है। तो यहाँ कैलकुलेटर में मैंने डाला भी था तीन साल, ठीक है। ऐसे ही आगे भी ये जो ईएमआई है तीन सालों की है फ्लिपकार्ट वाली। तो एक लाख का लोन है, यहाँ पे मैंने डाला तीन साल के लिए, तो जो ईएमआई निकल के आई ये कितनी निकल के आई थ्री एट वन सेवन, वही यहाँ पे थ्री एट वन नाइन, दो रुपए का ही फर्क है। तो यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना बन रहा है बाईस परसेंट का। अब लिख रहे हैं साढ़े बारह परसेंट। अब वही चीज है, अब ये जो दोनों व्यक्ति हैं दोनों का सिविल स्कोर कोई खराब नहीं है। आप मान के चलो अब कोई तीसरा व्यक्ति, अब आप अप्लाई कर रहे हो और अगर आपका सिविल स्कोर उन्नीस इक्कीस है तो हो सकता है कि ये आंकड़ा तीस परसेंट पे भी चला जाए, तो फिर क्या फायदा इतने महंगे रेट ऑफ इंटरेस्ट पे personal loan लेने का। ऐसे ही अब ये मैंने अपना खुद का लोन है, ये मेरा खुद का एक लोन है personal loan जो मैंने आईसीआईसीआई बैंक से लिया था। अब यहाँ पे ये मैंने लोन अकाउंट नंबर को ब्लर कर दिया सिक्योरिटी रीजंस की वजह से कि यूट्यूब पे अलाउड नहीं होता, ठीक है। यहाँ पे मैंने लोन लिया था तीन लाख सत्रह हजार का, ये बैंक से लोन लिया हुआ है डायरेक्ट, जैसे आईसीआईसीआई बैंक से लोन लिया है तो मैं यहाँ आईसीआईसीआई बैंक को कोई प्रमोट नहीं कर रहा, बस मैं आपको एक स्क्रीनशॉट दिखा रहा हूँ कि बैंकों से लोन लेने का क्या फायदा है। भले आप आईसीआईसीआई से लो, भले आप एक्सिस से खुद जाके डायरेक्ट लोन ले लो, या भले एसबीआई से लो। मोटी सॉरी मोटी बात यह है कि जोन सा बैंक हमें या जोन सी इंस्टेंट लोन ऐप भी, चाइनीज वाली नहीं कह रहा, आरबीआई रजिस्टर्ड, जो भी चीज मेरे को सबसे सस्ता रेट ऑफ इंटरेस्ट देगी मेरे लिए तो वो चीज अच्छी है। यहां देखो तीन लाख सत्रह हजार का लोन लिया, यहां पे ईएमआई बारह महीनों के लिए लिया मैंने, एक साल के लिए लिया, ठीक है जी। ईएमआई कितनी बन रही है अट्ठाईस हजार तीन सौ साठ रुपए। ये देखो कैलकुलेटर में डाला तीन लाख सत्रह हजार और एक साल के लिए डाला लोन अमाउंट अट्ठाईस हजार तीन सौ साठ है मेरी, तो बस ये तेरह रुपए का ही फर्क आ रहा है क्योंकि एग्जैक्ट अमाउंट मैच नहीं हो रही थी, ठीक है। तो ये एक चीज ये ईएमआई होगी। तो कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट बैठ रहा है थर्टीन पॉइंट फोर परसेंट का। अभी मैं क्यों पच्चीस पच्चीस परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट दूं, आप देखो और आगे चलो, आगे चलते हैं।
और आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब मैंने कुछ बैंकों के एग्जाम्पल लगाए हैं ताकि आपको चीज़ें और अच्छे से क्लियर होती चली जाएं, ठीक है, ताकि आप किसी गलत लोन ऐप वैप के चक्कर में या फिर अपनी समझदारी से चलो भाई, आपका नुकसान नहीं होना चाहिए। एचडीएफसी का मैंने एक एग्जांपल लिया है, ठीक है। आज की डेट में इसके रेट ऑफ इंटरेस्ट 10.50% से शुरू हो जाते हैं और मैक्सिमम 25% तक जाते हैं। साफ बोलते हैं भाई अगर किसी का सिबिल 19-21 है तो हम उसको 30-30% पे नहीं देंगे, उसकी फाइल रिजेक्ट कर देंगे, या तो हम इस इसके अंदर डाल देंगे कि सिबिल थोड़ा खराब है तो 25% ज़्यादा से ज़्यादा दे देंगे, अदरवाइज इससे ज़्यादा नहीं देंगे, ठीक है। ऐसे ही यहाँ एक्सिस बैंक का मैंने लगा दिया। एक्सिस बैंक ये बोलता है कि हमारे 10.49% से स्टार्ट हो जाते हैं। अब ये हो सकता है कि 16% भी चले जाए, डिपेंड करता है आपके सिबिल स्कोर के ऊपर, ठीक है जी। ऐसे ही यहाँ पे आईसीआईसीआई बैंक ये बोलते हैं 10.50% से शुरू होते हैं और मैक्सिमम 16% तक जा सकते हैं, ठीक है। तो वही चीज़ हो गई कि किसी का सिबिल स्कोर अगर खराब है, ज़्यादा खराब है, तो ये कहेंगे 17% पे हम नहीं देंगे, हम इसको रिजेक्ट कर देंगे। ऐसे ही एसबीआई का हो गया। तो बैंकों के रेट ऑफ इंटरेस्ट और बैंकों की जो प्रोसेसिंग फीस है वो काफ़ी कम रहती है। ऐसी अगर मैं आपको अगर इंस्टेंट लोन ऐप्स के कुछ एग्जांपल दिखाऊं, जैसे आजकल ये ऑनलाइन चली हुई हैं इंस्टेंट लोन ऐप्स, भतेरे एकदम लोग पागलों की तरह इंस्टेंट लोन ऐप्स के पीछे पड़े हैं। इनके रेट ऑफ इंटरेस्ट देखो, जैसे नावी हो गया, ये बोलते हैं 9.9% से शुरू होके 45% तक जाते हैं। अब पता नहीं 9.9 पे किसी को देते होंगे कि बस लिखने के लिए लिख दिया। अब मान के चलो कि 45% पे लोन लेना, मतलब आप खुद सोच के देखो, मैं बाजार से पैसा उठा लूंगा वो भी मेरे को 2% पर महीने के हिसाब से मिल जाएगा, यानी साल का हो गया इंटू में 12 करके 24%। अगर मैं किसी बाजार में किसी साहूकार से भी पैसा उठा लूँ ना, वो भी सस्ता पड़ जाएगा। भाई पैंतालीस पैंतालीस परसेंट पे लोन लेना। कुछ कुछ ऐप्स तो ऐसी हैं देखो छियासठ छियासठ परसेंट तक लोन दे रही हैं, कुछ तो ऐसी हैं कि 28.8% से तो शुरू होंगे, उसके बाद अंत नहीं, पता नहीं क्या पता 100% भी चला जाए लोन का अमाउंट। यहाँ देखो 36%, 48%, ठीक है जी। तो मतलब हर एक, मैं किसी की ना तारीफ कर रहा हूँ ना बुराई कर रहा हूँ, जो इन्होंने लिखा है अपनी साइट पर जाकर के वही मैं आपको बता रहा हूँ। प्रोसेस, प्रोसेसिंग फीस की बात करते हैं, देखो अब जैसे मान के चलो नावी है, नावी कहता है जीरो है, ठीक है चलो अच्छी बात है, लेकिन बाकी लोगों की देखो जीरो से पंद्रह परसेंट, अब यहाँ पे पंद्रह परसेंट, अब एक लाख का किसी को लोन चाहिए, पंद्रह परसेंट प्रोसेसिंग फीस ही लग जाए, सोच के देखो तो अकाउंट में तो बैलेंस आया पिचासी हज़ार रुपये, सर पे लोन चढ़ गया एक लाख रुपए, और मान लो रेट ऑफ इंटरेस्ट तीस परसेंट मेरे को देना है, तो क्या मेरे को बचा अकाउंट में पिचासी हज़ार रुपये आए, प्रोसेसिंग फीस पंद्रह हज़ार रुपये वो ऐप ही खा गई, और सर पे लोन चढ़ गया एक लाख रुपए का, और आगे तीस परसेंट के हिसाब से एक लाख के पीछे तीस परसेंट के हिसाब से मेरे को ब्याज भी देना है, तो क्या फ़ायदा हुआ इस चीज़ का। तो वही सारी की सारी चीज़ मैं आपको समझा रहा हूँ। मैं आपको प्रोसेस ज़रूर दिखाऊंगा कि फ्लिपकार्ट से अगर आप instant personal loan लेना चाहते हो तो अप्लाई करने का क्या प्रोसेस है, मैं प्रोसेस ज़रूर बताऊँ। मैं ना ये कह रहा कि ये चीज़ गलत है, हाँ अब ये लिख रहे हैं साढ़े बारह परसेंट, मैं कहता हूँ साढ़े बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह परसेंट तक भी अगर ये लोन दे दे, मैं नहीं कहूँगा कि बुरा है। लेकिन एक सिंपल सी चीज़ समझो भाई, फ्लिपकार्ट के पास अपना डेटा है, ठीक है, कस्टमर का डेटा, आप उसको यूज़ करते हो, वहां पे उसने लिख दिया कि जी personal loan आप ले सकते हो। आप गए, आप जा करके जैसे ही personal loan पे क्लिक करोगे, रीडायरेक्ट तो आप एक्सिस बैंक के पास ही हो रहे हो, आप रीडायरेक्ट तो एक तरह से एक्सिस बैंक के पास ही हो रहे हो और लोन तो आपको एक्सिस बैंक ही दे रहा है। तो फ्लिपकार्ट के थ्रू क्यों जाना, आप खुद समझदार हो, अगर आप इसके थ्रू जा रहे हो तो ये समाज सेवा करने के लिए तो बैठा नहीं है, एक्सिस बैंक कुछ ना कुछ तो पैसा फ्लिपकार्ट को देगा ही देगा। तो मेरा बस सिंपल सा ये कहना है, देखो सस्ता मिलता है ले लो, गलत कुछ नहीं है, कोई फ्रॉड नहीं हो रहा, लेकिन मेरा ये मानना है कि डायरेक्ट एक्सिस बैंक से ही ले लो ना।
डायरेक्ट एक्सिस बैंक से ही ले लो भाई, मिलता होगा, देना तो इसी नहीं है, अगर सिबिल ठीक होगा तो यहीं से ही मिल जाएगा। तो इसके थ्रू जाओगे तो ऐसा है नहीं कि आपको ऐसे डायरेक्ट नहीं मिलेगा और इसके थ्रू मिल जाएगा, ये तो सिंपल सी बात है। तो एकदम भागो मत पागलों की इतना, ठीक है, थोड़ा सा बस जज किया करो कि कहाँ पे मेरे को क्या चीज़ ठीक मिलेगी, ठीक है। बाकी मैं तो यही कहूँगा कि मैं आपको ना एक्सिस बैंक का डायरेक्ट अप्लाई करने का लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, इसका तो अप्लाई करने का लिंक मतलब मैं नहीं कहूँगा कि आप मतलब मैं आपको क्या ही लिंक प्रोवाइड करूँ, ठीक है, इसका जरूर लिंक दे दूंगा अगर आपको personal loan चाहिए। हाँ, इसका प्रोसेस ज़रूर बता देता हूँ ताकि फिर अब काफ़ी लोग एक फ्लिपकार्ट का ही वीडियो देखने आए हैं, वो चीज़ है कि थोड़ा मेरे को भी ऐसा लगता है कि मैं सही चीज़ बताऊँ, ठीक है। तो फ्लिपकार्ट का एक बार फटाफट प्रोसेस देख लेते हैं। और उससे पहले एक चीज़ मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, हमारा एक और चैनल है जिसका नाम है फोकस पाथ करके, ठीक है, वहाँ पे भी हम सारी की सारी ऐसी ही बैंकिंग की जो अवेयरनेस की वीडियोज़ हैं वो डालते रहते हैं। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि प्लीज़ आप इस चैनल को भी हमारे को हमारे इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो ताकि वहाँ पे भी आपको बैंकिंग के सारे अपडेट्स मिलते रहें। तो फटाफट से एक बार स्टार्ट करते हैं कि फ्लिपकार्ट फ्लिपकार्ट का जो instant personal loan है वो कैसे हम अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों फ्लिपकार्ट instant personal loan को अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको अपनी फ्लिपकार्ट वाली जो एप्लीकेशन है उसको ओपन कर लेना है। एप्लीकेशन ओपन करने के बाद सबसे नीचे आपको जो है अकाउंट वाला ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ अकाउंट वाले ऑप्शन पर जैसे ही आप क्लिक करोगे उसके बाद आपके सामने ये जो एक personal loan का ऑप्शन बना हुआ आ रहा है ना, जिसके नीचे लिखा हुआ है कि पांच लाख तक मैक्सिमम personal loan मिलेगा, उसके बाद आपको इस personal loan वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद नेक्स्ट पेज पर कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने दिखाई देगा। ये तीनों स्क्रीनशॉट मैंने आपको पीपीटी में भी दिखाए थे। अब यहाँ पे सबसे पहले आपको अपने पैन कार्ड का नंबर एंटर करना है। पैन कार्ड का नंबर एंटर करने के बाद नीचे आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ एंटर करनी है, फिर जेंडर सेलेक्ट करना है, फिर नीचे चेकबॉक्स को सेलेक्ट करना है, उसके बाद सबसे नीचे फिर आपको कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद नेक्स्ट पेज पर कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने दिखाई देगा। अब यहाँ पे ये पूछ रहा है कि आप क्या करते हैं, मतलब आप सैलरीड है यानी कहीं पे जॉब करते हैं या खुद का बिजनेस करते हैं। तो अगर कहीं जॉब करते हैं तो सैलरीड, खुद का बिजनेस करते हैं तो सेल्फ एम्प्लॉयड। यहाँ पे जैसे मान लीजिए आप अगर सैलरीड सेलेक्ट करते हैं तो उसके नीचे पूछ रहे हैं कि किस कंपनी में आप काम करते हैं, आपकी मंथली इनकम कितनी है। तो ये सारी बेसिक बेसिक डिटेल्स आपको एंटर करनी है। उसके बाद सबसे नीचे फिर आपको व्यू लोन ऑफर के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद नेक्स्ट पेज पे ये थोड़ा सा लोडिंग टाइम लेगा। लोडिंग टाइम लेने के बाद आपके पैन कार्ड को फेच करके, आपकी इनकम को फेच करके ये बताएगा कि आप कितने लोन के लिए एलिजिबल हैं। जैसे इस केस में जिसके लिए मैं अप्लाई कर रहा हूँ ये बता रहे हैं कि दो लाख रुपए के मैक्सिमम लोन के लिए एलिजिबल है। उसके बाद नेक्स्ट पेज पर कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने दिखाई देगा। अब यहाँ पे मैक्सिमम आप दो लाख के लोन के लिए एलिजिबल हो, लेकिन आप इसे कम ज्यादा अपने हिसाब से कर सकते हो। आप चाहो तो एक लाख का भी कर सकते हो, पचास हजार का भी कर सकते हो। जैसे यहाँ मैंने पचास हजार सेलेक्ट किया तो यहाँ पे नीचे ई एम आई दिखा रहा है अलग अलग महीनों के लिए कि छः महीनों के लिए, पाँच महीनों के लिए, एक साल के लिए, दो साल के लिए, तीन साल के लिए, तीन साल यानी छत्तीस महीनों के लिए। तो इसको एक तरह से आप देख सकते हो कि कितने टाइम के लिए आपको एक तरह से लोन चाहिए, ठीक है। छत्तीस महीनों के लिए चाहिए तो छत्तीस महीने सेलेक्ट कर सकते हो। तो जितने भी समय के लिए आपको लोन चाहिए वो सेलेक्ट करके सबसे नीचे फिर आपको कंफर्म के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद नेक्स्ट पेज पर कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने दिखाई देगा। यहाँ पे ये बता रहा है कि जैसे मान लीजिए पचास हजार के लोन के लिए हम अप्लाई करते हैं तो उसके नीचे फिर प्रोसेसिंग फीस, ये मैंने आपको स्क्रीनशॉट भी दिखाया था कि लगभग लगभग two point three six percent की ये प्रोसेसिंग फीस हमसे मांग रहा है, ठीक है। तो प्रोसेसिंग फीस हो गई, ये सारे के सारे जो भी चार्जेस हैं वो ये दिखा रहा है। उसके बाद सिंपली आपको नीचे कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद नेक्स्ट पेज पर ये कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखाएगा। अब यहाँ पे ये बोल रहे हैं कि किस बैंक अकाउंट में चाहते हो कि आप ये जो एक्सिस बैंक है ये आपको एक तरह से personal loan का पैसा ट्रांसफर करे। तो यहाँ पे जिस भी बैंक अकाउंट में आप चाहते हो कि आपका पैसा ये लोन वाला जो है वो ट्रांसफर हो, वो सारा का सारा आप बैंक अकाउंट डिटेल्स जिस भी बैंक में आप चाहते हो, यानी जिस भी बैंक में हाल फिलहाल आपका अकाउंट है वो अकाउंट नंबर या फिर सारी की सारी बैंक डिटेल्स आप डाल देना। उसके बाद सिंपली फिर नीचे आपको नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद नेक्स्ट पेज पर कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने दिखाई देगा। अब यहाँ पे ये पूछ रहा है कि आप अपने आधार कार्ड का नंबर एंटर कर दीजिए। तो जो भी आपका आधार कार्ड का नंबर है वो सिंपली आपको यहाँ एंटर करना है। फिर आपको अपने फादर का नेम, आपकी मदर का नेम, यानी आपकी बेसिक बेसिक डिटेल्स की, उसके बाद पूछ रहा है कि मैरिड हो या अनमैरिड हो तो मैरिड सिंगल जो भी है वो आप सेलेक्ट कर लेना। ये सारी की सारी बेसिक डिटेल्स आपको एंटर करनी है। सबसे नीचे आपको चेकबॉक्स को सेलेक्ट करना है। उसके बाद सिंपली नीचे फिर आपको कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करना है। ये सारी डिटेल्स एंटर करने के बाद नेक्स्ट पेज पर कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने दिखाई देगा। यहाँ पे ये बोल रहा है कि आपकी वीडियो के वाई एक्सिस बैंक के साथ होगी, यानी एक्सिस बैंक का एक एम्प्लॉय आपके सामने आ जाएगा। तो सिंपली आपको नीचे प्रोसीड के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद ये थोड़ा सा लोडिंग टाइम लेगा। वही चीज़ है कि वीडियो के वाई आपकी स्टार्ट हो जाएगी। एक्सिस बैंक का एक एम्प्लॉय आपके सामने होगा। इनकेस अगर लोन से रिलेटेड आपका कुछ भी डाउट है तो आप वो एक्सिस बैंक के एम्प्लॉय से भी पूछ सकते हैं। यानी कहने का भाव वही है कि जब लोन लेना ही एक्सिस बैंक से है तो फिर मैं फ्लिपकार्ट के जरिए क्यों आऊँ, जब प्रोसेस सारा का सारा वैसा ही है कि अगर मैं डायरेक्ट एक्सिस बैंक से अप्लाई करूंगा तब भी वैसा ही है। तो ये सारी की सारी जैसे वीडियो केवाईसी हो जाएगी तो लगभग लगभग एक से दो घंटे के अंदर अंदर जो लोन अमाउंट है वो आपके बैंक अकाउंट में, जिस भी बैंक में आपका अकाउंट है उसमें क्रेडिट कर दिया जाएगा। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी। अभी के लिए this is the end of the video. Thanks for listening and thank you all.